School ने स्टूडेंट को दिए ज़ीरो नंबर, यानी शून्य नंबर, और मामला पहुंचा कोर्ट और स्कूल को लगी वहां से करारी फटकार हाई कोर्ट से और कहा तीस हजार रुपया जुर्माना जो है आपको स्टूडेंट को देना है। ऐसा क्या हुआ होगा कि कोर्ट ने जो है वो स्कूल को फटकार लगाई और स्कूल को ये कहा कि आपका कोई हक नहीं बनता था उसे ज़ीरो नंबर देने का, आपने ऐसा क्यों किया? आप भी जानते हैं कि टेंथ के बोर्ड क्लास के एग्ज़ाम के लिए बच्चे कितनी मेहनत करते हैं। कोई 80 के लिए मेहनत करता है, कोई 90 के लिए, कोई 95, कोई 99 और कोई 100 के लिए। और जब दसवीं का जिसका पेपर हो वो जी जान लगा देता है। लेकिन इस बीच स्कूल की अगर हम बात करें तो स्कूल ने अपने ही स्कूल के स्टूडेंट को ज़ीरो नंबर दे दिया, जिससे हाई कोर्ट को गुस्सा आया और हाई कोर्ट ने स्कूल को ये तक कह दिया कि आपका स्कूल का लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाएगा अगर आइंदा आपने ऐसी गलती की। इस बार तो आपको तीस हज़ार रुपये के जुर्माने के साथ छोड़ रहे हैं, लेकिन अगली बार से ऐसा नहीं होगा। आपको बता दें कि ये स्कूल जो है वो हरियाणा के गुरुग्राम का स्कूल है, जहां पर टेंथ क्लास के बोर्ड के एग्ज़ाम थे और बोर्ड के एग्ज़ाम में बच्चे को ज़ीरो नंबर दे दिया। और आपको ये भी बता दें कि बच्चा कोर्ट पहुंचने से पहले, यानी बच्चा पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट पहुंचने से पहले बच्चे ने स्कूल के बहुत से चक्कर लगाए, बच्चे के रिश्तेदार गए, माता-पिता गए, लेकिन स्कूल जो है अपनी गलती मानने के लिए तैयार ही नहीं था और स्कूल टस से मस नहीं हुआ। स्कूल ने कहा आपने जो करना है आप कर लो, हमने ज़ीरो नंबर दे दिए तो दे दिए, वेबसाइट पर रिजल्ट अपलोड हो गया, अगर हमने उसमें छेड़छाड़ की तो हमारे स्कूल के लिए जो फ्यूचर होगा वो ख़राब हो जाएगा, हम ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन फिर जो है बच्चे के पेरेंट्स के पास एक लास्ट ऑप्शन था कि वो हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते। वो पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट पहुंचे, उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया, दरवाजे से आवाज़ आई कि हाँ तुम्हारा मसला यहाँ हल हो सकता है, क्योंकि आपको बता दें कि कोर्ट ने उन्हें ये यकीन दिलाया कि अगर वाकई में बच्चे के रिजल्ट के साथ छेड़छाड़ की है तो आपको यहाँ पर इंसाफ ज़रूर मिलेगा। तो आपको बता दें कि उन्हें बच्चे को इंसाफ मिला, लेकिन हुआ क्या था वो मामला आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि स्कूल में हज़ारों बच्चे पढ़ते हैं, फिर एक बच्चे के साथ गलती कैसे हो गई। हुआ यूं कि कोविड आ गया, तो कोविड में स्कूल बंद हो गए और कोविड में रिजल्ट निकालना बहुत ज़रूरी था। स्कूल ने, सब स्कूल्स ने ये डिसाइड किया था कि हम जो इंटरनल मार्क्स हैं उन्हीं के बेस पर रिजल्ट निकालेंगे। तो ये एक ही नाम के दो बच्चे जो है वो स्कूल में पढ़ते थे, लेकिन एक बच्चे ने कोविड से पहले ही स्कूल छोड़ दिया था, उसके माँ बाप का ट्रांसफ़र कहीं और हो गया था, और एक बच्चा स्कूल में पढ़ रहा था उसी नाम का। लेकिन हुआ क्या, हुआ ये कि जब बच्चा चला गया और ये बच्चा पढ़ रहा था, कोविड आ गया, स्कूल बंद हो गए, स्कूल्स में जितनी भी वहाँ पर डिटेल्स थी उनको एडिट करना था, ये कर नहीं पाए। और जब इनसे रिजल्ट मांगा गया तो इन्होंने उस बच्चे का ज़ीरो नंबर उसका था जो स्कूल से छोड़कर चला गया था, लेकिन उन्होंने इस बच्चे को ज़ीरो नंबर थमा दिया। और ये बच्चा उनकी रिक्वेस्ट करता रहा, उनकी मिन्नतें करता रहा, हाथ जोड़ता रहा। उन्होंने कहा आप जो कर लो कर लो, हमने कुछ नहीं करना, क्योंकि उन्हें पता था कि ये एक गुरुग्राम का प्राइवेट स्कूल है, इसके खिलाफ कोई कार्रवाई जो है वो कर नहीं सकता।
लेकिन फिर जब ये मामला कोर्ट पहुंचा, कोर्ट ने बच्चे की आंसर शीट्स मंगाई, सब कुछ मंगवाया, रोल नंबर मंगवाया। कोर्ट ने अपने एंड पर जब जो है पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने कार्रवाई की तो पता चला कि बच्चा फेल नहीं था, बच्चे के अच्छे नंबर आए थे। लेकिन स्कूल ने बच्चे को एक डिप्रेशन में, एंजाइटी में डाल दिया। बच्चा जो है वो दिमागी बीमार होने लगा, क्योंकि आप जानते हैं ना कि जिसको ज़ीरो नंबर मिले उसका सोसाइटी में रहना कितना मुश्किल है। हमारे लोग कैसे कैसे ताने देते हैं और लोग कहते हैं भाई दसवीं का रिजल्ट था, तू पढ़ नहीं सका, तूने एक लाइन भी नहीं लिखी, तेरा पूरा अंडा आ गया, तेरा ज़ीरो आ गया। तो इस तरह के सवाल जो है वो देने पड़ते हैं। लेकिन फिर बच्चे के रिश्तेदार, उसके माँ बाप जो है वो पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट पहुंचे, जहां से उसे इंसाफ मिला और स्कूल ने साफ तौर पर कह दिया स्कूल को हाई कोर्ट ने कि अब आपको एक लेटर हेड पर लिखकर ये देना होगा कि इस बच्चे की गलती नहीं थी, क्योंकि उसे आगे एडमिशन लेनी है, तो आप लिख के दीजिए हमारी गलती की वजह से, हमारे फॉल्ट की वजह से ऐसा हुआ है, जहाँ इसने एडमिशन लेनी है वहाँ तक आप अपना लेटर पहुँचाइए। तीस हज़ार रुपया इसको जुर्माना जो है आप पर लगाया, वो आपने इसको कंपनसेट करना है, वो आप करेंगे। उसके बाद आप फ्यूचर में ऐसी कोई भी गलती करेंगे आपका लाइसेंस कैंसिल होगा। बच्चे को कोर्ट से राहत मिली, बच्चे ने चैन की सांस ली और कोर्ट का शुक्रिया अदा किया और बच्चे ने कोर्ट को कहा कि आपने मुझे इस डार्क साइड से जो है ब्राइट साइड पर लाया है, मैं आपका शुक्र अदा करता हूं। अगर आपको भी कभी ऐसी दिक्कत हो तो आप भी कोर्ट जाइए, कोर्ट में हज़ारों केसेस पेंडिंग है, लेकिन हाँ सच की जीत होती है और कभी ना कभी तो आपको भी जो है वो ज़रूर आप राइट पाथ पर आएंगे। और अगर किसी ने गलत किया है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। और कोर्ट ने कहा है कि आप अपनी वेबसाइट पर जाइए और वहाँ पर भी आप इस बच्चे का रिजल्ट ठीक करिए और वहाँ पर लिखिए कि वो बच्चा जो है एक साल पहले ही स्कूल छोड़कर चला गया था। कोविड ने बहुत की ज़िंदगी बदली, कईयों को डाउन से अर्थ ले गया और जो पढ़ने लिखने वाले थे उनकी किस्मत चमका दी और जो नहीं पढ़ने लिखने वाले थे उनकी भी चमक गई। लेकिन बीच में कुछ ऐसे थे, कहते थे ना कि गुड लक और बैड लक साथ साथ में चलते हैं, कईयों का गुड लक लग गया कोविड में, कईयों का बैड लक। तो तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए Jammu Bulletin न्यूज़। साथ ही साथ आप इस न्यूज़ चैनल को लाइक कर लो, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जो है जरूर रखें।